गर्मियाँ शुरू हो गई हैं दोस्तों और आज आ गई है मेरी समर स्पेशल एक और रेसिपी जो कि है mawa kulfi. एकदम ठेले वाली mawa kulfi बनेगी, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और बहुत ज़्यादा टेस्टी। और साथ ही घर की है तो इसमें कोई भी केमिकल या फिर कुछ भी हम बाहर का यूज़ नहीं करने वाले हैं तो बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। तो देखिए, सबसे पहले कढ़ाई में मैंने दो टेबल स्पून पानी डाला है और इसके बाद डाला है दो ग्लास दूध। आप दूध कच्चा भी ले सकते हैं या फिर पहले से उबला हुआ भी ले सकते हैं। तो देखिए, दूध को अच्छे से बॉईल करना है हमें जब तक ये दूध आधे से भी कम ना रह जाए तब तक। बहुत ही मज़ेदार बनती है ये और बहुत जल्दी भी बन जाती है। ऐसा नहीं कि घंटा डेढ़ घंटा लगता है, सिर्फ तीस मिनट में ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है और उसके बाद आठ घंटे आपको फ्रीज़ करना पड़ता है। तो देखिए, दूध अच्छे से बॉईल हो रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दूध की क्वांटिटी बहुत कम हो गई है। आप मीडियम फ्लेम पर बॉईल करेंगे ना तो बहुत जल्दी काम हो जाता है। यहाँ पर अब मैंने ले लिया है थ्री फोर्थ कप के समथिंग मावा। ये मावा पहले से सिका हुआ है। आपके पास अगर कच्चा मावा है, डायरेक्ट आपने जैसे दूध से बनाया है या मिल्क पाउडर से बनाया है तो वो भी ले सकते हैं, लेकिन हम जब मावा सेक कर रख देते हैं ना तो वो लंबे टाइम तक हम उसे स्टोर कर पाते हैं। तो देखिए, ये सिका हुआ मावा था और मैंने ये दूध में डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आप मावा को सिर्फ हाथ से क्रम्बल कर लीजिए, उसे कद्दूकस करने की भी ज़रूरत नहीं है। ये जो छोटे-छोटे पीसेस हैं ना, ये अच्छे से हम इसमें मिक्स कर देंगे और बाद में हम एक और प्रोसेस करेंगे जिससे ये पूरा मिक्सचर एकदम स्मूथ हो जाएगा। तो देखिए, मावा मिक्स करने के बाद में अच्छे से इसको बॉईल करना है। दो से तीन मिनट में ही ये दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा और ये मावा सिका हुआ है इसलिए दूध का कलर हल्का सा चेंज हो गया है और अगर कच्चा मावा होता तो ये दूध का कलर बिल्कुल वाइट होता। अब इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी डाल दीजिए। मैंने करीबन चार टेबल स्पून चीनी डाली है और आप जितना मीठा करना चाहते हो उसके हिसाब से आप चीनी डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। और देखिए, चीनी घुलने के बाद इसे बस एक मिनट के लिए और बॉईल करना है। और ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, हल्का सा और थिक होने देंगे हम। तो देख सकते हैं आपकी इसकी कंसिस्टेंसी थिक हो चुकी है और यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम भी बंद कर दी है और अब हम इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। इसके बाद हम अगली प्रोसेस करेंगे। तो इसे छोड़ दीजिए दस पंद्रह मिनट के लिए। और यहाँ देखिए आप कि इसकी कंसिस्टेंसी जो है पहले से भी गाढ़ी हो चुकी है और ये एकदम थिक हो चुका है। इसी कंसिस्टेंसी का हमें मावा और ये मिक्सचर बनाकर तैयार करना है। जब इतना गाढ़ा हमारा ये मिक्सचर बनेगा ना आइसक्रीम का, तो जो हमारी आइसक्रीम है mawa kulfi बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा रबड़ीदार बनेगी। तो बहुत ज़्यादा उसको पतला मत रखिएगा, इस कंसिस्टेंसी तक इसको अच्छे से गाढ़ा होने दीजिएगा। कढ़ाई के किनारे भी मैंने अच्छे से छुटा दिए हैं ताकि जो भी थोड़ी थोड़ा बहुत मिक्सचर जो लगा हुआ है ना वो पूरा हम उसे निकाल सकें और ये जो रबड़ी है ना बहुत ही अच्छे से थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में हमें मिल सके, क्योंकि सबको खाना होती है ना आइसक्रीम। तो देखिए, अब जो mawa kulfi का मिक्सचर है ना, इसे हम डाल देंगे मिक्सी के जार में और इसे हम अच्छे से ग्राइंड करेंगे सिर्फ एक मिनट के लिए, ताकि इसमें जो थोड़े बहुत गुटले रह गए हैं ना ये अच्छे से फूट जाएंगे और जो हमारा मिक्सचर है एकदम स्मूथ बन जाएगा।
फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ इसमें इलायची का पाउडर और ये पूरी तरह से ऑप्शनल है क्योंकि जो रबड़ी हमारी बनती है ना दूध मावा की, वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो देखिए कुछ ही सेकंड में ये अच्छे से ग्राइंड हो चुका है और यहाँ पर मैं आपको ढक्कन खोल के दिखाती हूँ अब। आप देख पाएंगे कि इसमें बिल्कुल भी कुटले नहीं दिखेंगे आपको। मावा पूरी तरह से अच्छे से ग्राइंड हो चुका है और ये जो हमारा मिक्सचर है mawa kulfi का, वो एकदम स्मूथ हो चुका है। ये देखिए कितनी बढ़िया शाइन है ना, और इसका गाढ़ापन आप ध्यान से देख लीजिए, इसी तरह का गाढ़ापन आपको रखना है। अब मैंने यहाँ पर दो ग्लास ले लिए हैं। आपके पास अगर आइसक्रीम और कुल्फ़ी बनाने वाले जो सांचे आते हैं अगर वो हैं तो आप उसमें भी ये बना सकते हैं। तो देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा इनको भर दिया है और ऊपर से थोड़ा सा खाली रखा है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी पिस्ता कतरन और ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। आप जो भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहें आप डाल सकते हैं, नहीं तो पूरी तरह से इन्हें छोड़ भी सकते हैं। तो देखिए अच्छे से हम पिस्ता को इसमें मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा जो बाइट आता है ना इसका तो बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और हाँ, मैंने ये जो मिक्सचर है वो चीनी से बनाया है। अगर आप चीनी नहीं खाना पसंद करते हैं, हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आप इसे गुड़ से भी बना सकते हैं। अब जो हमारे mawa kulfi के ग्लासेस हैं इन पर लगा दीजिए ये फॉइल पेपर। आप चाहें तो प्लेट से ढककर भी रख सकते हैं या फिर आ, कोई पॉलीथीन आपके पास पतली सी हो आप वो भी लगा सकते हैं। उससे होगा क्या कि कभी आप आइसक्रीम जमाते होंगे फ्रीज़र में तो उस पर थोड़ी थोड़ी बर्फ़ जम जाती है, तो वो बर्फ़ ना जमे इसकी वजह से ये ऊपर से फॉइल पेपर लगाया जाता है। अब देखिए मैंने इसमें आइसक्रीम स्टिक भी लगा दी है और आठ घंटे के लिए अब मैंने फ्रीज़र में रख देंगे और आठ घंटे में अच्छे से सेट हो जाएगी। तो मैं इसे फ्रीज़र में रख देती हूँ। यहाँ पर देखिए आठ घंटे के बाद मैंने इनको फ्रीज़र से निकाल लिया है और आप देख सकते हैं कि ग्लास के बाहर भी बहुत ही अच्छे से बर्फ़ जमी है। तो आप सोचिए कि अगर ये फॉइल पेपर ना लगाते तो आइसक्रीम के ऊपर भी कितनी बर्फ़ जमी होती। तो ये लीजिए मैंने फॉइल पेपर हटा दिया है और बहुत ही अच्छे से आइसक्रीम सेट हो चुकी है। थोड़ा सामान रखा हुआ था इसकी वजह से ये जो डंडी है ये भी तिरछी हो गई है, पर कोई बात नहीं, हमें तो घर पे ही खानी है ना। तो अब मैंने ग्लास में पानी ले लिया है और इसमें हम ग्लास को, आइसक्रीम वाली ग्लास को थोड़ा सा डिप करेंगे कुछ सेकंड के लिए और ये अच्छे से फिर निकल जाएगा। थोड़ा सा इस तरह से हाथ से मलेंगे तो बहुत ही अच्छे से और आराम से हमारी आइसक्रीम कुल्फ़ी निकल आएगी। mawa kulfi बहुत ही आराम से निकल आएगी। और हमने इसमें किसी भी तरह का आटा या अरारोट नहीं डाला है, इस वजह से ये कुल्फ़ी जो है बहुत जल्दी पिघल जाती है। अरारोट डालते हैं तो थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन देखिए जैसे ही मैंने ग्लास से निकाला है ये तुरंत पिघलने लगी है। और आप इसे रात में भी खा सकते हैं, जो व्रत करते हैं वो भी खा सकते हैं इसे। बहुत ज़्यादा ठंडी और बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आप ये ज़रूर से बनाएंगे गर्मियों में mawa kulfi. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसी ही स्मूथ और टेस्टी कुल्फ़ी ज़रूर से अपने घर पर बनाइएगा। और भी रेसिपीज़ मैं शेयर करूँगी तो उन्हें देखने के लिए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करिएगा। Thank you so much for watching.